है प्रेंट्स वेल्कम बैक टो मैं चानल और प्रेंट्स सबसे पहले तो मैं इस बार आप लोगों सौरी बोलना चाहूंगी क्योंकि इस हपते वीडियो डालने में मुझे काफी लेट हो चुका है लेकिन क्योंकि मैं कुछ नया बनाने वाली थी तो इस प्रोजेक्ट को बना के लिए मुझे काफी देर लगड़ी फ्रेंट्स यह काफी बड़ा प्रोजेक्ट है मैं इस बार आपको प्रीच का पॉकेट वाला कवर कैसे बनाते हैं वह बताने वाली हूँ तो और अच्छे बात यह है फ्रेंट्स के इसके लिए सिर्फ और सिर्फ माइक्रम की जरूरत नहीं होती है सिर्फ माइक्रम लगता है लेकिन माइक्रम थोड़ा ज्यादा लगता है मुझे इसके लिए छे बंडल्स लगे है तो फ्रेंट्स चलिए मैं आपको बताती हूँ देखें आप बीट्स में यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैं करनेनी वाली हूँ तो देखते हम इ मेरे चैनल पर नए है उनके लिए है देखें हम दो कॉट्स को ऐसे लेंगे सेंटर की दो जो सेंटर की कॉट्स है उनको पकड़ेंगे और उनकी जो आजवाजू की कॉट्स है यह देखें यह जो हमारी दो कॉट्स है इसको लेकर हम नॉट लगा लेंगे और इसी तरह से हम को तयार करके इन को तयार करके जॉइंट लगाते जाना है मैं यहां पर नीचे थोड़ा सा धिला रखने वाली हूं डिजाइन दिखने के लिए यह देखिए इस तरह से हमें बनाना है प्रेंट्स यह नॉट्स केसे लगाते हैं यह मैं अपने पर्स के पिछले वीडियो में थोड़ा डिजाइन दिखे बस इसलिए आप नहीं रखना चाहिए तो मत रखेगा दिखिए तो देखिए प्रेंट्स यह औरेंज कलर का भी मैंने उसी तरह से नॉट लगा लिया है तू को लिए है और नॉट लगा लिया है अब मैं आपको दिखाते हूं कि इन दोनों को क लगा लेंजे थाकि यह दोनों जूड़ जाए तो देखिए प्रेंट्स यह जूड़ गए है और ऐसे ही हमें सारी कोट्स में नॉट लगा लगा के उसे जोड़ लेना है और इसके लिए आपको टोटल कोट्स में कोट्स लगने वाली है 50 यानिके 50 और जब आप इस तरह से नॉट्स लगा लेंजे तो वो टोटल 25 हो जाएंगी तो देखिए मैंने यह से रेडी कर लिया है फ्रेंट्स जैसे कि मैंने आप से कहा था कि इस पूरी बेल्ट को बनाने के लिए हमें 50 कोट्स चाहिए और जब ह हो जाती है और अगर फिर भी आपके द्यान में ना रहे तो याद रखिए मैं सारी डीटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ हमेशा प्लीज चेक कर लीजिए गा और अब देखिए मैं आपको बताती हूँ यहां पी नॉट्स के से लगाते जाना है सेंटर से शुरुवात करते हैं हाला कि हमें उन येलो कोड्स में भी नॉट्ट लगाना है लेकिन पहले मैं सेंटर से दिखा देती हूँ याद रखिए ब्रेंट्स में जैसे बताती जा रही हूँ ऐसे ही करना है याद बताती है तो देखिए मैंने सिंगल सिंगल नॉट लगा लिया है ऐसी ही पूरी लाइन में लगा लूँगी अब देखिए मैंने एक-एक-एक नॉट लगा लिया है पहले का हमारा एक-एक नॉट लग चुका है अब मैं यहां बाहर की कॉट्स में भी नॉट लगा लेती हूँ और उसके बाद फिर से हमें सेंटर की कॉट्स लेके एक एक नॉट फिर से लगा लेना है अब देखे यहां पे फिर से एक नॉट लगा लूँगी सिंगल नॉट लगाना है यहां पे कैंब फिर से हमें। दिखिए प्रेंट्स आपको नॉट्स ठिक से दिख रही होगी ऐसे ही मैं पूरी लाइन में इसको भी बना लूँगी यानि कि टू टू नॉट्स हो जाएंगे तो देखिए प्रेंट्स मैंने यह लाइन भी कम्प्लीट कर लिया है सेकेंड वाले नॉट्स का अब हम फिर से नॉट्स लगाएंगे लेकिन इस बार हम दो नॉट्स एक साथ लगाएंगे एक के बाद एक पास पास लगाएंगे देखिए जैसे ही हम एक नॉट्स लगा लेते हैं उसके नीचे फिर से हमें एक नॉट्स लगाना है ही हम झाता है माहाँ हेस्जार को नॉट्स लगाएंगे AMBUD जैंग, सुच्च्च्ची हो नॉट्स करीब से देखिए फ्रेंट्स मैं आपको दिखा रही हूँ ऐसे ही दो-दो नॉट्स लगा लूँगी मैं तो देखिए फ्रेंट्स यह मैंने दो-दो नॉट्स लगा ली है मैंने यह पूरा लाइन कम्प्लीट कर लिया है याद रखिए पूरा लाइन जितना हमने कॉर्ट्स को जोड़ा है पूरी लाइन बनानी है और इसके बाद फिर से सेंटर की कॉर्ट्स को उठा के आपको नॉट्स लगाना है तूटू नॉट्स ही लगाना है और देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा गयाप छोड़ रही हूँ ताकि यह चोड़ा बने ठोड़ा सा यह जो मैं हिस्सा बना रही हूँ अभी यह हमारे फिर्च के साइड में आएगा बॉटम पार्ट पर और यहाँ पे हम पोकेट बनाने वाले हैं इसलिए हमें यहाँ पे यह डिजाइन बना रही हूँ और सिंगल सिंगल नॉट्स अगर फ्रेंड्स आपको अगर यह डबल नॉट महीं लगाना है तो आप सिंगल नॉट भी लगा सकते हो लेकिन मुझे लगा कि उसके लिए जाधा टाइम लग जाता है और वह बहुत ही रेगुलर डिजाइन हो जा थोड़ी चोड़ी हो जाई यह बेल्ट यह देखिए मैंने थोड़ा सा गयाप छोड़ दिया है और जैसे जैसे आप इसको बनाते जाएंगे वैसे वैसे आपको फ्रिज के उपर डाल के देखना है उसको लगा के देखना है मैं यहाँ पर मेजर बता के भी कोई फाइदा क्योंकि मेरा फ्रिज जो है वो थोड़ा बड़ा है तो आपको उसी हिसाब से बनाना है जितना बड़ा आपका फ्रिज है ओके प्रेंट और अगर फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे सवाल पूछ सकते हो मैं आपको जवाद ज़रूर दूंगी अगर आपका फ्रिज बहुत छोटा है तो आप इन कॉट्स को कम कर सकते हो तो देखिए ऐसे ही हमें पूरी बेल्ड बना लेनी है ऐसे ही हमें सारी नौट्स लगानी है गैप छोड़ छोड़ के तो प्रेंट्स मैंने ये कम्प्लीट कर लिया है जैसे के आप देख सकते है और मैं आपको पता दूँ कि मैंने कितनी नौट्स लगाई है एक लाइन में मैंने छे नौट्स लगाई है यानि कि दो दो नौट्स जो है हमारी ये देखिए ये पूरा गिनुंगी में ये जो दो नौट है उसको एक पकड़ेंगे हम तो वो छे है यानि कि बारा नौट्स है और ये जो है ये दस है यानि कि पाच अगर मैं कि दो को मिला के एक पकड़ू तो ओके आपको दिख रहा होगा तो आप गिन लीजी अपने हिसाब से ऊब प्रेंट्स में क्या करूंगी यहां पर एक लाइन बना लूँगी यह जो हमारा येलो कलर का कॉर्ड है कॉर्नर का सब से लास्ट वाला कॉर्ड उसको लेगे में इन सारी कोट्स को उसमें डाल दूंगी यानि की इनको लॉक कर देंगे यहां पे एक बॉर्डर बन जाएगा याद रखेए प्रेंट मैंने नॉट्स को किस तरह से गिना था आप कंफ्यूज हो जाओगे मैंने कहा था कि मैंने दो नौट्स को जो मैंने दो नौट्स लगाई है उसे मैंने एक पकड़ा है तो ऐसे मैंने एक लाइन में छे लगाई है याद रखिए और जब भी आप इसे बनाएंगे तो जब मैंने जो शुरुआत की बेल्ट आपको बनाना बताया था को जोईन करना तो आप अपने प्रिच पे जाके पहले लगा के देखिए कि उसकी चोड़ाई कहा तक है और उसमें आपको कितनी नौट्स लगने वाली है कितनी कोड्स लगने वाली है उस हिसाब से बनाई है तो एसे ही मैं सारी कॉट्स इसमें डाल दूंगी और उनको लॉक कर दूंगी तो अब मैंने इस लाइन को भी कम्प्लीट कर लिया है यह देखिए अब हम दूसरे साइट से उस कॉट को वापस लेके आएंगे क्योंकि यहाँ पर जब यह नॉट्स लगी है देखिए तो इसके नीचे चार कॉट्स आई है और दूसरे साइट में फिर हमें उतनी कॉट्स नहीं मिलेंगी तो डिजाइन बिगड जाएगा उसके लिए जो कॉट्स हम यहाँ पर लाए थे हमारे राइट साइट का उसको हमें फिर से राइट साइट में लेके जाना है यह देखिए यहाँ पर सुट तीन कॉट्स रे जाएंगी तो हमारा डिजाइन टिक से नहीं बनेगा उसके लिए हमें इस कॉट्स को वापस लाना है और हमें दूसरा लाइन बनाना है तो मैं उसी कॉट्स को लेके इन सारी कॉट्स को उसमें डालते जाओंगी और दूसरा लाइन बना लूँगी याद रखिए प्रेंट्स मैं जैसे कॉट्स को डालती जा रही हूँ आप ध्यान से देखिए मैं कभी-कभी एक कॉट्स को में दो बार डाल रही हूँ और सेंटर की जो दो कॉट्स है उसको मैं सिर्फ एक बार डालती जा रही हूँ ता जब आजाए दो प्राइब। तो दीखिए फ्रेंड्स ये दूसरा लाइन भी रेडी हो गया है मेरा और उसके बाद मैंने इसमें एक एक नॉट लगा लिया है सिंगल सिंगल नॉट लगा लिया है और अब मैंने दिजाइन थोड़ा सा शुरू कर दिया है लेकिन मैं आपको इसे यहाँ पर बना न बताऊ हैंगी यह देखिए यह जो पाँच नॉट से हमारी 12345 टू और यलो है उसका मैंने को लेके बड़ा सा वहाँ पर नॉट लगा लिया है क्योंकि उतनी कॉट्स हमें चाहिए डिजाइन बनाने के लिए और फिर से मैंने एक सेक्शन में नॉट लगा लिया है फिर से मैंने त कि यह हमें 20 नॉट लिए यानि के बीशाज चाहिए होनगी अब यह जो पांच नॉट से उनके आधी-हाधी को त्समल में डिवाइड कर देंगे यानिकि एक पार्ट के लिए के लिए हमें तेन कॉट्स चाहिए होँगी जैने कर ङूए हय से नॉट यपूत को क्यों हमें आप 10 कौड्स मिल गई है याद रखिए 10 कॉड्स एक साइड में चाहिए हमें और पूरा लीब बनाने के लिए 20 कॉड्स अब यह जो यलो गलर का कॉड्स है सेकंड लास्ट हमारा कॉड्स है उसको लेके एक साइड की सारी कॉड्स में इसमें डाल दूंगी और याद रखिए इसको क्रॉस में पकड़ना है और वे से बनाना है प्रिंट्सी डिजाइन बहुत आसान है आप जल्दी समझ जाओगे यह देखिए मैंने एक लाइन पुरा कम्प्रीट कर लिया है अब हम दूसरा लाइन भी बनाएंगे यह जो हमारा कॉड है पहला वाला उसे लेंगे और इसमें भी कॉट्स को डालेंगे लेकिन ध्यान से देखिए अब हमें थोड़ा थोड़ा ग्याप रखके कॉट्स को डालना है तभी लीप का डिजाइन बनेगा झालना हमें बनेगोर और एक प्रफ़ा रखके को डेम अजया है तभी का उसे अचिए लाइन रखके को डालना है तभी जोड़ा भीप कर दोट्स को रखके कॉट्स कॉट्स की अवाईन बनाओ लेका कॉट्स का गग देखिए फ्रेंट्स अब हमें लास्ट की जो तो कॉट्स होती है उन दोनों कॉट्स को डालते वेक्ट हमें यह जो डिस्टन्स होता है जो हमने बीच में रखा है उसे कम करते जाना है और लास्ट का जो कॉट है उसे बिलकुल पास में लाके लॉक करना है तभी यह डिजाइ इसे ही डिजाइन बनाना है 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 और अब मैं यहाँ पर एक नीचे जो कॉट्स आई है उसमें हम नॉट लगा लेंगे अब हमें इसके नीचे फिर से ही डिजाइन बनाना है अब दिखिए यह जो नॉट है हमारा यलो कलर का उसमें से जो दो दो कॉट्स आई है उनको फिर से हमें डिवाइट करना है तू पार्ट्स में और एक पार्ट इस इसे के लिए हैं और याद रखिए जब हम यहाँ पर लीप का डिजाइन बनाने वाले हैं तो ग्याइन बनान आप छोड़ना है थोड़ा सा और इस क्रॉस में पकड़ना है देखिए ऐसे पकड़ना है क्रॉस में और फिर इन कॉट्स को इसमें डालते जाना है क्रॉस में बनाना है क्रॉस में बनाना है क्रॉस में बनाना है क्रॉस में बनाना है क्रॉस में तो दिक्री में नियुके प्रविक्ता बना लिया है और यह जो शेफ है यहां से जो हमारा R Until the W hina का जो लीफ है इसे पूरा बनाने से पहले यह जो उसकी तीन कॉर्ट होती है याद रखिये और ध्यान सी देखिये यह जो तीन कॉर्ट से जो उसमें जाने वाली है उसे मैंने नहीं डाला है जो कि पहले हमें यहाँ पे नॉट लगाना है और इसके लिए जो के साइड में मैने ही डिजाइना बनाईर खुल के बिँखनेंदये लेकिन नीचे जो वे भी बनने वाली उसकी तीन कॉर्ट मैंने नीचे नहीं डाली है, देखिये क्योंकि उसमें हमें नॉड लगाना है, ये दिखिये, तीन-तीन कॉर्ट से, दोनों साइट की, अब हमें फोर कॉर्ट सेंटर में रखनी है, और साइट की एक एक कॉर लेकिन नॉट लगाना है धीला सा एक ताकि ये जो हम मैट पुरा बनाने वाले हैं कवर ये ये जुड़ा हुआ बनेगा बहुत अच्छा बनेगा अब हम इन कॉट्स को इसमें डाल देंगे कि हमारा नॉट लग चुका है बनाने अच्छा बनाना है तो प्रेंट्स आपकी समझ में आ गया होगा कि अब हमें पूरा डिजाइन ऐसे ही बनाना है सेमें से ही लीव का डिजाइन हमें नीचे भी बनाते जाना है आप जब इसे शुरू करोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि आपको कैसे कैसे नॉट्स लगाना है आप देखें यहाँ पर फिर से नॉट्स लग जाएगा सेंटर में जो कॉट्स आती है नीचे जब डिजाइन बन जाता है तो वहाँ पर हमें एक एक नॉट्स लगाते जाना है डिला डिला यहाँ पर एक लीप बन जाएगा यहाँ यहाँ पर नी थोड़ा बना लिया था लेकिन फि रिला नी वेश आप में नीचे अल्योट्स लगाने के बादिस हमें डालों यहाँ मैं यहाँ पर यहाँ पर कम्प्रीत कर लिया था प्रेंट्स देखिए यहां नीचे कैसे शुरुवात कर दी है वो मैं आपको बताऊंगी आप ज्यांजी लेखिए मैंने कहा था कि पहले हमी नॉट लगाना है तो सेंटर में हम फोर कॉट्स रखेंगे हर सेक्शन में याद रखें और साइड से हमें से बेकर कॉट उठाना है वो उसकॉट्स हमें नॉट लगाना है यहां से हमें इसे कैसे मोड़ना है वो देखिए यह जो हमारी yellow color की cord है, two cord है, तो यह जो उबर का side ही यह खुला है, इसको हमें लॉक करना है, तो उसमें हम यह cord डादेंगे, नीचे वाला cord है वे उपर वाले cord में फसादेंगे, तांकि यह खुले ना है, तो यह नीचे मुढ जाता है, नीचे कप रिमार बराने के लिए, अब देखिए तिसके हम इंपों को पुपार्ट में डिवाइब करें और इसके यहां भी इसको बहुत में पकड़िए यहां भी दिवाइब करें बनाएं अब देखिए फिसके हम इंपों करें भी दिवाइब करें कर दो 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 तो देखिए फ्रेंट्स ये डिजाइन कुछ इस तरह से बनेगा तो फ्रेंट्स देखिए मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है ये जो आपको सेंटर में ब्लाप्स नजरा रहे हैं ये नाइन बनाए है है यानि कि ये जो नीजश का एक चंप हमारा है तारीट का इसे ने नोवार बनाया है ये जो फ्लाव तको नजरा रहे हैं और यलो और उसे कमने करने के बाद जैसे हमने चुरुबार में डिजाइन बनाया था यह देख लिए जैसे मैंने यहाँ पेख बनाया है जैसे मैंने यहाँ पेख बनाया है जैसे मैंने दूसरी साइड में मुखनाया है और जब ये पुरा बन गया था तो मैंने इन पॉट्स को कश्ट कर दिया है और अब हम इन पॉट्स को लाइटर की सहारे से शिफ्कार देंगे पीछे ये जिसी प्रेंट जब मेरा ये डिजाइन कम्सेट हो गया था तो मैंने यहां पर इस एक नॉट लगा लिया था उसके बाद मैंने यहां पर एक बाटर बना लिया था ये दिखिये मैंने इसके ये नॉट्स लगा थी ये जरूर लगाईएगा जिए न ने इन पनी और शो चितरा इसन comprehensive बाल्वनाय के दो सबनाया है प्सक्राइब में की लिद्य घु जगा निदा के लिए मेरे तो प्रेंट्स देखिए अब हमारा इतना बन गया है तो यह जो हमारा पार्थ है यह जो मैंने आपको बताया था कि यह हमारे किज के एक साइड में आने वाला है तो यहां पर हम पोकेट बनाने वाले हैं यदे आपने पर हमारे कि बनाने यहां पर यहां पर आपकेट बना सब्ते हैं यह जी ayust हो यह जो बनाना मैं और इस इस को शीनगल नॉक्ड़ है ओर रिंड़ का अपक तर में इस सउंड्स आपको यह परऊ नॉक्त बतांग आए तो पलड़ लिया है करेंब हाप में तरका है कि जब मेजरमेंट अटाती है तो आप जिक से शुनते नहीं हो इसलिए मैं उसको कोशुच करते हुँ जो वीडियो में ना बता हुआ हो तो शिर्शिजे डिस्ट्रिशन बॉक्स में देदू अब देखें यह जो हमारा सेकेंड लाइन है नॉट्स का यहां से हमें सेवन नॉट्स छोड़नी है यह देखिए अब यहां से भी हमें उतनी ही नॉट्स छोड़नी है और बीच में जो यह जो नॉट्स है यह है तैंग प्रेंट्स आपकी जहान में आ गया नॉट्स क्या बताने वाली हो मैंने सिर्फ इसका सेंटर पॉइंट निकाला है अगर आप कम जादा करोगे तो आप उस्टी साफ्टी बनेगेगा अब देखे यह जिए हमारा पहला वाला नॉट्ट है जो मैंने विना था यहांसे अगर देज़े के तो साथ माल नॉट्स छोड़नी की बाद जो आपकाल जो मैंने लिए पार दाल की जो हमारा लास्त वाला नॉट्स के लिचे से तैयरे पालूँज इसमें रैट को दूंगे, इसे उपर से इसे निकालेंगे, फिर से इसे नीचे ले जाएंगे, और पीछे इसे लाइटर के सहारे से टिक कर देंगे, यहाँ पर, यहाँ पर हमें इसे इसे टिक करना है, ताकि आगे हम उस कॉर्ड में होट्स को डाल सके, तो देखिए प्रेंट से यह कॉर्ड में लगा लिया है, अच्छे से, अब मैं इसमें कॉर्ड को डालूँगी, क्योंकि पॉके बनाना है, तो उसमें हमें कॉर्ड डाली होगे, और इसमें मैं टू कलर्स में बनाने वाली हूँ, तो इसके लिए मैं एट येलो कलर की कॉर्ड ले रहूँ, तो इसके के बास में बिल्टीय कोड बास में एट येलो κलर की कॉर्ड ले लोगी, देखे मैंने आपसे कहता है यह एटेट टोनो स्राइट में यलो कलर्टी कॉट लाली है और सेंटर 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 सिब 6 कॉट्स लाली है औरेंज कलर की यानिकी टोटल हमारी कॉट्स है 22 यानिकी 22 और इनका मेजर्मेंट क्या है और सारी डिटेल्स में फिल से दिस्क्रिप्शन देखे जीएगा और अब हम यहाँ पे नॉट लगाना स्टार्ट करेंगे यहाँ पे हमें सिंगल सिंगल नॉट लगा लेना है पूरी लाइन में मुट्रल से बातीन में से च्याय क seven धुट्स को यहाँ पुसा को ङुट्स मैने हाफ प्साए नॉट्स अले में लगे thel transactions不好 और संबिया है तो तो ग्रत्क्रत्स का घंँगा है दवाइस प्र cylinder को लेकर पहले हम यहां की दो कॉर्ड की चाहिए नॉट लगा लगा लेना है अब हम फिर से वही डिजाइन स्टार्ट करेंगे देखिए इस पैजने में नाट लगा लिया फिर हम वोज डोनों कॉट्स को बनाना है अब देखिए साइजने में देखिए बनाना है लगा उपने में बनाना है अब देखिए अब देखिए जाइन स्टार्ट करेंगे अब देखिए झाल आब देखिए झाल झाल अब देखे प्रेंट्स हमारी यह जो दो लाइनी कम्प्लीट हो चुकी है उसके बाद हमें इस सेंटर की कॉट्स में बड़ा सा नौट लगाना है देखिए इसे दो दो कॉट उठा लेंगे साइड की और फोर कॉट्स को सेंटर में रखेंगे और नौट लगा लेंगे अब हमें डारेक्ली इसको ऐसे नहीं मोड ना है इस डिजाइन बनाने के लिए पहले हमें नौट लगा लेना है जैसे हमने ऊपर इन औरेंज कोट्स को लेके नौट लगा लिया था वैसे ही हमें यहां पे भी नौट लगाना है लगा लगा लगाना है अब दीखिए यहां पे एक नौट लगेगा अबना है शजगे एक बोगाना शक़ niव मोड़ा है यह जहां पेल लगा लगाडोगणे को लिए में आ नौट लेका लगाना包 झाल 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 तो देखें फ्रेंट्स इस तरह से मैंने ये पॉकेट कम्प्रीट कर लिया है और देखें ये जो नौट्स है ये 7 है सेंटर की और बाकी की जो नौट्स है वो झाल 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 ये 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 य इन में एक एक नॉट और लगा लूँगी और इने लाइटर के सार इसे में पीछी की तरफ चिपका लूँगी ये नॉट सिर्फ इसलिए लगानी है ताकि अगर कभी आपकी स्टिक करी हुई जो कॉट से वो अगर बाइचांस निकल जाती है तो आपका पूरा पॉकेट एकदम से नहीं खुलेगा इन नॉट्स की वज़े से वही पर रहेगा और आपको टाइम मिल जाएगा उन्हें फिर से स्टिक करने के लिए तो ये बस एक केरफूल होने का तरीका है और कुछ नहीं अगर कभी ऐसा हो जाएकि ये जो कॉट से ये बहुत चोटी हो और आपका ये नॉट्स ना लगे चार कॉट्स को लेकर तो आप जब हम सिंपल थ्रेड में जो साधा नॉट्स लगाते है ये देखिए ऐसा नॉट्स जो होता है ये भी आप लगा सकते हो जरूरी नहीं है कि वो चार कॉट्स मिलाकर वाला जो नॉट्स लगता है वही लगे मैंने भी कुछ-कुछ जगे वो वाला नॉट्स लगा दिया है हमें करना सिर्फ इतना है कि इसे लॉक करना है तो नॉट्स आप कोई भी लगा लो और फिर ये जो बची हुई कॉट्स है इनको ठीक से कट कर लोगी और लाइटर से पीछे स्टिक कर दूगी कर दो कर दो कर दो है तो फ्रेंड अब बाहरी है हमारे पॉकेट को साइट से लॉक करने की हम पीछे से लॉक कर चुके है अब हम एक कॉर्ड ले लेंगे और इसे साइट से हम लॉक कर देंगे इस पॉकेट को ताकि आप जो भी इसमें कुछ रखे तो वो बाहर नहीं आएगा और ये तरीका सबको पता होगा लेकिन फिर भी देख लेजिए मैंने ये जो कॉर्ड नीचे से निकाला है इसको मैं यहां पर लाइटर से स्टिक कर दूँगी ताकि ये वही पर रहे और अब ये जो साइट से जगे मिलती है हमें जब हम नौट लगाते हैं तो यहां पर एक चैन जैसा बन जाता है और जगे मिल जाती है तो उसी में से हमें इस कॉर्ड को डाल के निकालते जाना है याद रखिए हमें नीचे तक निकालना है कर दो ऑफ़ जाता है कर दो अब एक दोत खब दो कर दो सकत्कित कर दो एक हमें जानने कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो देखिए मैंने यह से कॉट से लॉक कर दिया है पता भी नहीं चलता कि हमने कहां से कॉट को निकाला है और कहां पे डाला है ऐसे ही मैं दोनों पॉकेट्स को दोनों साइट से कर लूँगी यह देखिए आपका पॉकेट बिल्कुल रेडी है तो फ्रेंड्स देखिए हमारा यह फ्रीच का कवर बिल्कुल रेडी है विद पॉकेट्स पॉकेट्स बिल्कुल बहुत ही अच्छे बने हैं देखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं प्रेंड्स यह कलर कॉंबिनेशन मैंने अपने हिसाब से लिया है आप भी ऐसा कोई इसने बनाया है एंड बिलीब मी वह फिलिंग बहुत अच्छी होती है जब आप अपने हाथों से बना कर कोई चीज लगाते हैं और लोग उसकी तारीफ करते हैं तो फ्रेंड्स आए होप आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कीजियो और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और मैं अब आप से मिलती हूँ अपने नेक्स वीडियो में तब तक हे लिए अपना बहुत-बहुत खयाल रखिए बाई